नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं लगातार आपकी तैयारी के साथ बना हुआ हूं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है? रक्त। रक्त क्या है? रक्त संयोजी ऊतक है। कैसा ऊतक है? संयोजी ऊतक है। एक सा, साधारण मनुष्य में रक्त की मात्रा, मनुष्य में रक्त की मात्रा पाँच से छः लीटर, पाँच से छः लीटर होती है। रक्त क्या है? एक संयोजी ऊतक है और एक मनुष्य में रक्त की मात्रा पाँच से छः लीटर है। रक्त निर्माण की प्रक्रिया, निर्माण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हिमोपोइसिस, पोइसिस, हिमोपोइसिस। रक्त निर्माण की प्रक्रिया हिमोपोइसिस कहलाती है। और रक्त एक कैसा ऊतक है? संयोजी ऊतक है। एक मनुष्य में रक्त की मात्रा पाँच से छह लीटर है। रक्त परिसंचरण की खोज, रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे, विलियम हार्वे ने की थी। हार्वे, विलियम हार्वे ने रक्त वर्ण समूह की खोज, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। किसने रक्त वर्ण समूह की खोज? लैडस्टीनर, लैडस्टीनर। रक्त का पीएच मान, रक्त का पीएच मान सात पॉइंट चार। रक्त क्या है, ये भी क्वेश्चन आया है एग्जाम में। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। कैसा है? तरल संयोजी ऊतक, तरल संयोजी ऊतक है रक्त। मनुष्य में रक्त की मात्रा पाँच से छह लीटर। रक्त निर्माण की प्रक्रिया होमोपोइसिस कहलाती है और रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे ने की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके में भी पूछा जा सकता है। रक्त वर्ण समूह की खोज लैंडस्टीनर पूछा गया है। रक्त का पीएच मान सात पॉइंट चार। तीनों चारों ये जो क्वेश्चन हैं ये सभी ये किसी न किसी एग्जाम में जीके में भी पूछे गए हैं। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। मनुष्य में रक्त की मात्रा पाँच से छह लीटर और रक्त निर्माण की प्रक्रिया हेमोपोइसिस कहलाती है। रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे और रक्त वर्ण समूह की खोज लैंडस्टीनर। मनुष्य के भार का कितने परसेंट रक्त होता है? मनुष्य के भार का, मनुष्य के भार का सात परसेंट। आपको याद रखना है कितने परसेंट? सात परसेंट रक्त होता है। आगे चलते हैं दोस्तों।
इसमें क्या क्या होता है रक्त में? चार चीज़ों से मिलकर रक्त बना है। रक्त में पहले होता है प्लाज्मा। क्या होता है? प्लाज्मा। प्लाज्मा प्लाज्मा रक्त में 55 से 60 प्रतिशत तक प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा में प्लाज्मा में 90 प्रतिशत पानी, कितना परसेंट पानी? 90 परसेंट पानी होता है प्लाज्मा। यह पीले रंग का, यह पीले रंग रंग का अक्षारीय तरल है, अक्षारीय तरल है। क्या है? प्लाज्मा पीले रंग का एक अक्षारीय तरल है। रक्त में 55 से 60 परसेंट तक यह पाया जाता है। प्लाज्मा में 90 प्रतिशत पानी होता है, यह पूछा गया है और यह भी पूछा गया रक्त में 55 परसेंट प्लाज्मा होता है। यह पीले रंग का अक्षारीय तरल होता है। इसमें कार्बनिक तथा अकार्बनिक, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। अकार्बनिक, कार्बनिक, अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। यह पीले रंग का अक्षारीय तरल है। रक्त में प्लाज्मा की मात्रा 55 से 60 परसेंट, प्लाज्मा में कितना परसेंट पानी होता है? नब्बे या इक्यानवे परसेंट पानी होता है। यह पीले रंग का अक्षारीय तरल है। इसमें इसमें पाया जाने वाला, इसमें पाया जाने वाला फ्राइबोजेनिन नामक प्रोटीन नामक प्रोटीन रक्त का थक्का जमाने में सहायता, थक्का जमाने में सहायता करता है। प्लाज्मा रक्त में 55 से 60 परसेंट प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा में 90 प्रतिशत पानी होता है। यह पीले रंग का अक्षारीय तरल होता है जो कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों से मिलकर बना होता है। इसमें पाया जाने वाला फाइब्रोजेनिन नामक प्रोटीन रक्त का थक्का जमाने में सहायक है। आगे चलते हैं दोस्तों। आरबीसी, रेड ब्लड सेल, इनका निर्माण कहाँ होता है? इससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं। आरबीसी लाल रक्त कणिकाएं, लाल रक्त कणिकाएं, कणिकाएं जीवन काल 20 से 120 दिन, पहले कहीं 100 से 120 भी मिलेगा, कहीं 20 से 120 दिन भी मिलेगा। ये कैसी होती हैं? इनका आकार तस्तरीनुमा, तस्तरीनुमा आकार, आकार 8 एम एम व्यास होता है, 8 एम एम इनका व्यास होता है। इनकी संख्या, इनकी संख्या 5 से 6 लाख क्यूबिक पर एम एल होती है पुरुषों में, महिलाओं में साढ़े चार से 5 लाख क्यूबिक एम एल इनकी संख्या होती है। और आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। अस्थि मज्जा, बोन मैरो, बोन मैरो क्या है? जो हमारी हड्डियों के अंदर एक तरल पदार्थ होता है उसे बोन मैरो कहा जाता है और आरबीसी का निर्माण बोन मैरो में होता है। हमारे रक्त का लाल रंग किसके कारण? लाल रंग हीमोग्लोबिन के, हीमोग्लोबिन के। इसका मुख्य कार्य क्या है? ऑक्सीजन परिवहन। हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य ऑक्सीजन ढोना है। हीमोग्लोबिन मोस्ट इंपोर्टेंट है, आ, आ, पेपर में आया है आपके Htet में। हीमोग्लोबिन महिलाओं में मात्रा हीमोग्लोबिन कितने परसेंट होता है? 12 से साढ़े पंद्रह परसेंट, पंद्रह पॉइंट पाँच। और पुरुषों में, पुरुषों में तेरह पॉइंट पाँच से सत्रह पॉइंट पाँच। जो आपको ध्यान रखना है, दोबारा बता देता हूं, Htet में पूछा गया है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन महिलाओं में 12 से 15.5 और पुरुषों में 13.5 से 17.5। आरबीसी का रक्त, लाल रक्त कणिकाएं जीवन काल कितना है? बीस सौ से 20 दिन या 20 से 120 दिन या 100 से 120 दिन। तस्तरीनुमा आकार होता है, 8 एम एम इनका व्यास होता है। इनकी संख्या पुरुष में एक पाँच से छः लाख क्यूबिक पर एम एल और महिला में साढ़े चार से पाँच लाख एम एल।
पर क्यूबिक होती हैं और आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। हमारे रक्त का लाल रंग हीमोग्लोबिन के कारण होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। हीमोग्लोबिन का कार्य ऑक्सीजन को परिवहन करना होता है और हीमोग्लोबिन महिलाओं में 12 से 15.5 और पुरुषों में 13.5 होता है। अधिक ऊंचाई पर, अधिक ऊंचाई पर इनकी संख्या बढ़ जाती है, इनकी संख्या बढ़ जाती है। किसकी? आरबीसी की। आरबीसी अधिक ऊंचाई पर, हाई एल्टीट्यूड पर इनकी संख्या बढ़ जाती है। हीमोग्लोबिन आपको याद रखना है, महिलाओं में 12.5 से 12 से 15.5, पुरुषों में 13.5 से 17.5। लाल रक्त कणिकाएं, इनका नाम है आरबीसी। आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में, रक्त का लाल रंग हीमोग्लोबिन के कारण होता है। ये हमारे रक्त में 40 से 45% तक होती हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, श्वेत रक्त कणिकाएं डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी इन्हें शरीर का सैनिक भी कहा जाता है, शरीर का सैनिक भी कहा जाता है डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी श्वेत रक्त कणिकाएं। जीवन काल कहीं 2 से 5 दिन है, कहीं 12 से 20 दिन नेट पर मिलता है। वही 12 से 20 दिन पहले किताबों में है, 2 से 5 दिन या 3 से 5 दिन, और नेट पर 12 से 20 दिन। इन्हें शरीर का सैनिक भी कहा जाता है, सैनिक आरबीसी को। इनका दूसरा नाम ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट। और आरबीसी का दूसरा नाम क्या है? एरिथ्रोसाइट, एरिथ्रोसाइट। आपको याद रखना आरबीसी को क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट, एरिथ्रोसाइट आरबीसी को कहा जाता है और डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट कहा जाता है। इन्हें शरीर का सैनिक भी कहा जाता है। श्वेत रक्त कणिकाएं, इनका जीवन काल 2 से 5 दिन होता है। छह सौ अनुपात एक आरबीसी और डब्ल्यूबीसी। ये प्रत्येक व्यक्ति में 5000 से 9000 क्यूबिक क्यूबिक पर एमएल होती हैं, पाँच हज़ार से नौ हज़ार। आरबीसी के अनुपात में इनकी संख्या छह सौ अनुपात एक है। इन्हें शरीर का सैनिक भी कहा जाता है। यह संक्रमण के विरुद्ध रक्षा करती हैं, लड़ाई लड़ती हैं। कोई भी इन्फेक्शन होगा तो ये ल्यूकोसाइट हमारी एक्टिव हो जाएंगी और इनकी अधिकता से अधिकता से ल्यूकोमिया ल्यूकोमिया नामक रोग हो जाता है। कौन सा रोग हो जाता है? Leukaemia, blood cancer blood cancer. बताऊंगा आपको जब जो टॉपिक होगा हमारा रोगों का, उसमें इन इनकी अधिकता से ल्यूकोमिया ब्लड कैंसर हो जाता है। किसकी अधिकता से? आरबीसी, वो डब्ल्यूबीसी। इनका निर्माण इनका निर्माण भी अस्थि मज्जा में होता है। अस्थि मज्जा में निर्माण होता है इनका, डब्ल्यूबीसी का। आपको याद रखना है, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है, आरबीसी को एरिथ्रोसाइट कहा जाता है। श्वेत रक्त कणिकाएं कणिकाएं इनका जीवन काल दो से पाँच दिन या बारह से बीस दिन होता है। इन्हें शरीर का सैनिक भी कहा जाता है। आरबीसी के अनुपात में डब्ल्यूबीसी छह सौ अनुपात एक है। पाँच हजार से नौ हजार क्यूबिक पर एमएल इनकी संख्या शरीर में होती है। ये संक्रमण के विरुद्ध लड़ती हैं। इनकी अधिकता के कारण ल्यूकोमिया नामक रोग हो जाता है, ब्लड कैंसर रोग हो जाता है। और इनका निर्माण भी कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में। एक दो बात और रह गई है बीच में जो छूट गई थी। आरबीसी का कब्र गृह, आरबीसी का कब्र गृह है किसे कहा जाता है? प्लीहा को। रक्त का अध्ययन, रक्त का अध्ययन हेमोटोलॉजी, हेमोटोलॉजी। आप कभी डॉक्टर को के ब्लड टेस्ट करवाने गए होगे तो उसके ऊपर आपका जो रिपोर्ट है उस पर लिखा मिलता है हेमाटोलॉजी, रक्त का अध्ययन, आरबीसी का कब्र कब्र गृह, प्लीहा, प्लीहा यानी कि स्प्लीन, स्प्लीन आरबीसी का कब्र गृह कहा जाता है। इन्हें रक्त बैंक भी कहा जाता है। प्लीहा को क्या कहा जाता है? रक्त बैंक। दोनों को आपको याद रखना है। रक्त का अध्ययन हेमोटोलॉजी है, आरबीसी का कब्र गृह है, प्लीहा है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है और इसे रक्त बैंक भी कहा गया है। आगे चलते हैं दोस्तों।
थ्रोम्बोसाइट, प्लेटलेट्स, थ्रोम्बोसाइट, इन्हें क्या कहा जाता है? प्लेटलेट्स। यह रक्त का थक्का जमाने में सहायक होती हैं, थक्का जमाने में सहायक हैं थ्रोम्बोसाइट, रक्त का थक्का जमाने में सहायक हैं। यह रक्त दबाव को भी, दबाव को भी नियंत्रित करती हैं, करती हैं, रक्त दबाव को भी नियंत्रित करती हैं और रक्त का थक्का जमाने में कैल्शियम और विटामिन के ये भी रक्त का थक्का जमाने में सहायक है, थक्का जमाने में सहायक हैं। इनकी संख्या तीन से दस लाख होती है, तीन से दस लाख होती है। एक आरबीसी से एक और बात है, हीमोग्लोबिन का निर्माण में क्या सहायक है? आयरन, आयरन लोह तत्व रक्त निर्माण में और हीमोग्लोबिन के निर्माण में सहायक है आयरन। विटामिन आपको बता चुका हूं बी सिक्स और बी बारह, ये भी रक्त निर्माण में सहायक हैं। रक्त की कमी को एनीमिया कहा गया है, एनीमिया कहा जाता है, एनीमिया। और थ्रोम्बोसाइट इनका जीवन काल है जो वो रक्त का या थक्का जमाने में सहायक हैं। तीन, इनकी संख्या तीन से दस लाख होती है और यह इनका जीवन काल है तीन से दस दिन, तीन से दस दिन है। और इनकी संख्या दो से पाँच लाख भी है कई जगह, भाई दो से पाँच लाख भी मिलती है, कहीं तीन से दस लाख मिलती है। ये अलग-अलग इनकी जो संख्या हमारे जो नेट पर हम देखते हैं तो उसमें अलग-अलग इनकी संख्या बताई जाती है और इनका जीवन काल भी थोड़ा ऊपर नीचे बताया जाता है। आयरन लोह तत्व रक्त निर्माण में सहायक है और विटामिन बी सिक्स और बी बारह भी रक्त की कमी को एनीमिया कहा जाता है। थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स इनका काम क्या है? रक्त को थक्का जमाने में सहायक और रक्त दबाव को नियंत्रित करना। कैल्शियम और विटामिन के भी रक्त का थक्का जमाने में सहायक है। इनकी संख्या दो से पाँच लाख है, वही कहीं तीन से दस लाख मिलती है। आज का हमारा यह टॉपिक यहीं समाप्त होता है। आशा करता हूँ यह टॉपिक आपको पसंद आया होगा और आपकी जो परीक्षा में यह बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा।
हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।